ओम गणेशाय नमः। ओम श्री गुरुवे नमः। ओम नमः शिवाय। आज हम आप लोगों के लिए श्री महागणपति का एक बहुत ही प्रभावशाली और दिव्य मंत्र विग्रह कवच लेकर आए हैं। श्री गणेश के बहुत सारे रूपों में जैसे सिद्धि विनायक गणपति, उच्छिष्ट गणपति, हरिद्रा गणेश, तो उनके बहुत सारे अलग-अलग रूप हैं। तो सभी अलग-अलग रूपों के अलग-अलग ध्यान होते हैं, कवच होते हैं, मंत्र होते हैं और सभी साधक अपने-अपने भगवान गणेश की अलग-अलग रूपों में पूजन, अर्चन, मंत्र जप आदि करते हैं। तो यह कवच श्री महागणपति का है। मंत्र विग्रह यानी उनके मंत्र के सभी वर्णों से इस कवच में रक्षा का विधान बनाया गया है। साधक जब इस कवच का पाठ करता है तो उनके मंत्र के अलग-अलग वर्णों से अपने शरीर की रक्षा के लिए उनसे आग्रह करता है। तो ऐसे कवच को मंत्र विग्रह कवच कहते हैं। तो प्रारंभ करते हैं। श्री महागणपति मन्त्रविग्रह कवचम विनियोगः। ॐ अस्य श्री महागणपति मन्त्रविग्रह कवचस्य श्री शिव ऋषिः श्रीदेवी गायत्री छन्दः श्री महागणपतिर्देवता। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं बीजानि गणपतये वर वरदेति शक्तिः सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा कीलकं श्री महागणपति प्रसाद सिद्ध्यर्थे जपे विनियोगः। इस विनियोग में बताया गया है कि इस कवच के ऋषि भगवान शिव हैं। इसका छंद गायत्री छंद है। श्री महागणपति इसके मूल देवता हैं। ओम श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गम इसका बीज है। गणपतये वर वरद इसकी शक्ति है। सर्वजनम में वशमानय स्वाहा इस कवच का कीलक है। और साधक यहाँ महागणपति का प्रसाद यानी उनकी कृपा प्राप्ति के लिए इसका जप या पाठ कर रहा है। तो अगर आपकी कोई अन्य मनोकामना हो तो आप यहाँ जोड़ करके विनियोग कर लें और फिर कवच का पाठ आदि करें।
करन्यासः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं अङ्गुष्ठाभ्यां नमः। ग्लौं गं गणपतये तर्जनीभ्यां नमः। वरवरद मध्यमाभ्यां नमः। सर्वजनं मे अनामिकाभ्यां नमः। वशमानय कनिष्ठिकाभ्यां नमः। स्वाहा करतलकरपृष्ठाभ्यां नमः। षडङ्गन्यासः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं हृदयाय नमः। ग्लौं गं गणपतये शिरसे स्वाहा। वर वरद शिखायै वषट्। सर्वजनं मे कवचाय हुं। वशमानय नेत्रत्रयाय वौषट्। स्वाहास्त्राय फट्। इसके बाद ध्यानम। ध्यानम। बीजापुर गदेक्षु कार्मुक रुजा चक्राब्ज पाशोत्पल व्रीहयग्र स्वविशान रत्नकलश प्रोद्यत कराम्भोरुहः पायाद्वल्लभया सपद्मकरयाश्लिष्ट उज्ज्वलद्भूषया विश्वोत्पत्ति विपत्ति संस्थिति करो विघ्नेश इष्टार्थदः। गदेक्षु गदा और इक्षु के लिए है। विश्वोत्पत्ति विश्व की उत्पत्ति के लिए शब्द है। इति ध्यात्वा लम इत्यादि मानसोपचारैः संपूजयेत्। इसके बाद लम इत्यादि से यानी पंच तत्वों के बीजाक्षरों लम, हम, यम, रम, वम, सम आदि से मानसिक पूजन के लिए कहा गया है। या फल फूल धूप बत्ती मिठाई हो तो उससे भी पूजन कर ले। मानसिक पूजन। ॐ लं पृथ्वी तत्वात्मकं श्री महागणपतये गन्धं समर्पयामि नमः। ॐ हं आकाश तत्वात्मकं श्री महागणपतये पुष्पं समर्पयामि नमः। ॐ यं वायु तत्वात्मकं श्री महागणपतये धूपम् आघ्रापयामि नमः। ॐ रं अग्नि तत्वात्मकं श्री महागणपतये दीपं दर्शयामि नमः।
ॐ वं अमृत तत्त्वात्मकं श्री महागणपतये महानैवेद्यं निवेदयामि नमः। ॐ सं सर्वतत्त्वात्मकं श्री महागणपतये सर्वोपचारार्थे ताम्बूलं समर्पयामि नमः। सर्वोपचार पूजां, सर्वोपचार पूजा अन्य सभी उपचार के लिए तांबुल यानी सुपारी देते हैं। श्री महागणपति मंत्र। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वर वरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वर वरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वर वरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। इस मंत्र का जाप अपनी सुविधा अनुसार कर लें। यहाँ पर श्री महागणपति के मंत्र के अलग-अलग वर्ण करके आप लोगों को दिखाने के लिए रखा गया है। इन्हीं मंत्र वर्णों से आगे कवच में रक्षा का विधान है। मंत्र के वर्णों को लाल रंग से चिन्हित कर दिया गया है ताकि आपको देखकर समझने में थोड़ी सुविधा हो। मूल कवच। ॐ ओंकारो मे शिरः पातु, श्रींकारः पातु भालकं, ह्रीं बीजं मे ललाटे अव्यात्, क्लीं बीजं भ्रूयुगं मम, ग्लौं बीजं नेत्रयोः पातु, गं बीजं पातु नासिकां, गं बीजं मुखपद्मे अव्याद् महासिद्धिफलप्रदम्। नकारो दन्तयोः पातु, पकारो लम्बिकां मम, तकारः पातु मे ताल्वोर् येकार ओष्ठयोर्मम। वकारः कण्ठदेशे अव्याद्, रकारश्चोपकण्ठे कण्ठके। द्वितीयस्तु वकारो मे हृदयं पातु सर्वदा। रकारस्तु द्वितीयो वै उभौ पार्श्वौ सदा मम। दकार उदरे पातु सकारो नाभिमण्डले। रवकारः पातु मे लिङ्गं जकारः पातु गुह्यके। नकारः पातु मे जङ्घे मेकारो जानुनोर्द्वयोः। वकारः पातु मे गुल्फौ शकारः पादयोर्द्वयोः। माकारस्तु सदा पातु दक्षपादाङ्गुलीषु च। नकारस्तु सदा पातु वामपादाङ्गुलीषु च। यकारो मे सदा पातु दक्षपादतले तथा। स्वाकारो ब्रह्मरूपाख्यो वाम पादतले तथा। हाकारः सर्वदा पातु सर्वाङ्गे गणपः प्रभुः। पूर्वे मां पातु श्रीरुद्रः श्रीं ह्रीं क्लीं फट्कलाधरः। आग्नेय्यां मे सदा पातु ह्रीं श्रीं क्लीं लोकमोहन। दक्षिणे श्रीयमः पातु क्रीं ह्रं ऐं ह्रीं हस्त्रौं नमः। नैऋत्यै निरृतिः पातु आं ह्रीं क्रों क्रों नमो नमः। पश्चिमे वरुणः पातु श्रीं ह्रीं क्लीं फट् हस्त्रौं नमः। वायुर्मे पातु वायव्ये ह्रूं ह्रीं श्रीं हस्फ्रें नमो नमः। उत्तरे धनदः पातु श्रीं ह्रीं श्रीं ह्रीं धनेश्वरः। ईशान्ये पातु मां देवो ह्रौं ह्रीं जूं सः सदाशिवः। प्रपन्न पारिजाताय स्वाहा मां पातु ईश्वरः। ऊर्ध्वं मे सर्वदा पातु गं ग्लौं क्लीं हस्त्रौं नमो नमः। अनन्ताय नमः स्वाहा अधस्ताद् दिशि रक्षतु। पूर्वे मां गणपः पातु दक्षिणे क्षेत्रपालकः। पश्चिमे पातु मां दुर्गा ऐं ह्रीं क्लीं चण्डिका शिवा। उत्तरे वटुकः पातु ह्रीं वं वं वटुकः शिवः। स्वाहा सर्वार्थसिद्धेश्च दायको विश्वनायकः।
पुनः पूर्वे च मां पातु श्रीमान् असित भैरवः। आग्नेयां पातु नो ह्रीं ह्रीं ह्रं क्रों क्रों रुरुभैरवः। दक्षिणे पातु मां क्रौं क्रों ह्रैं ह्रैं मे चण्डभैरवः। नैऋत्यै पातु मां ह्रीं हूं ह्रौं ह्रौं ह्रीं हस्त्रैं नमो नमः। स्वाहा मे सर्वभूतात्मा पातु। स्वाहा मे सर्वभूतात्मा पातु मां क्रोध भैरवः। पश्चिमे ईश्वरः पातु क्रीं क्लीं उन्मत्त भैरवः। वायव्यै पातु मां ह्रीं क्लीं कपाली कमलेक्षणः। उत्तरे पातु मां देवो ह्रीं ह्रीं भीषण भैरवः। उत्तरे पातु मां देवो ह्रीं ह्रीं भीषण भैरवः। ईशान्यै पातु मां देवः क्लीं ह्रीं संहार भैरवः। ऊर्ध्वं मे पातु देवेशः श्रीसम्मोहन भैरवः। अधस्ताद्वटुकः पातु सर्वतः कालभैरवः। ओम। मूल कवच का भाग यहीं तक है और प्रारंभ में विनियोग न्यास ध्यान करते हैं, पूजन करते हैं, मंत्र जप करते हैं और फिर मूल कवच का पाठ करते हैं। अगर बार बार मूल कवच की पाठ करनी हो, अगर ग्यारह इक्कीस आवृत्ति करनी हो, इक्यावन करना हो, एक सौ आठ करना हो, तो केवल मूल कवच का ही भाग का पाठ बार बार करते हैं। बार बार ध्यान पूजन न्यास की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन अगर अगले दिन अगले बार अगर आप पुनः पूजा के लिए बैठते हैं तो आपको यह सब प्रक्रिया फिर से करनी पड़ेगी। फलश्रुति इतीदं कवचं दिव्यं ब्रह्म विद्याकलेवरं गोपनीयं प्रयत्नेन यदि इच्छेद आत्मनः सुखम। यदि अपने सुख की इच्छा हो तो इसे गोपनीय रखना चाहिए। कवचस्य च दिव्यस्य सहस्त्र आवर्तनान् नरः देवता दर्शनं सद्यो लभते न विचारणा। इसके सहस्त्र आवृत्ति से एक हजार पाठ से देवता के दर्शन होते हैं। इसमें किसी भी प्रकार का शंका नहीं करना चाहिए। इति श्री महागणपति मन्त्रविग्रह कवचम। ओम।
इस कवच के मूल भाग में श्लोक संख्या एक से नौ तक महागणपति के मंत्र के अलग अलग वर्णों से रक्षा के लिए आग्रह किया गया है। वह सभी वर्ण लाल रंग से चिन्हित किए गए हैं। श्लोक संख्या दस से श्लोक संख्या सोलह तक दस दिशा से दस दिक्पाल आदि हैं। पूर्व दिशा से श्री रुद्र हैं, आग्नेय दिशा से लोकमोहन हैं, दक्षिण दिशा से श्री यम है। इस तरह से श्लोक संख्या सत्रह से बाईस तक तंत्र के प्रसिद्ध भैरव देवता हैं। इस भाग में असितांग भैरव, असित भैरव, रूरू भैरव, चंड भैरव, क्रोध उन्मत्त कपाल भैरव, भीषण भैरव, संहार भैरव, सम्मोहन भैरव हैं, बटुक भैरव और काल भैरव भी हैं। तो इन सभी भैरव से भी अपनी रक्षा के लिए कहा गया है। यह मंत्र विग्रह मंत्रों से बना हुआ, बीज मंत्रों से बना हुआ बहुत ही प्रभावशाली कवच है, बहुत ही त्वरित फल देने वाला है। इस तरह के कवच का पाठ आदि बहुत ही श्रद्धा और भक्ति से करनी चाहिए। किसी भी प्रकार के गलत प्रयोग आदि से बचें। गलत प्रयोग से पूरी संभावना होती है, साधक का भी अनिष्ट हो सकता है। अपने इष्ट देवता का पूजा आदि करने के बाद, कवच पाठ करने के बाद अंत में क्षमा प्रार्थना अवश्य ही करनी चाहिए। और मंत्र, कवच, स्तोत्र आदि का जो भी आप पाठ करते हैं, अपने देवता को अर्पण अवश्य ही करें। आपके अर्पण किए बिना देवता उस कवच, उस मंत्र, उस स्तोत्र के पाठ को ग्रहण नहीं करते हैं। और अंत में किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए देवता से क्षमा अवश्य ही मांग लेनी चाहिए। इस कवच से संबंधित अन्य जानकारी पीडीएफ की फाइल में दे दी गई है और पीडीएफ की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर इनसे संबंधित कोई पुस्तक उपलब्ध होगी तो उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या पब्लिक के मैसेज सेक्शन में दे दी जाएगी। आप पुस्तक भी डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।